हेलो एवरीवन एंड नमस्कार, मेरा नाम है वरुण। सो गाइज आज हम इस वीडियो में आपको लेके चलेंगे NOIDA EXTENSION में, जिसको GREATER NOIDA WEST भी कहा जाता है, और सेक्टर वन को एक्सप्लोर करने जा रहे हैं। पूरे सेक्टर का हम आपको ओवरव्यू देंगे। सो गाइज अभी हम लोग खड़े हैं सेक्टर 76 मेट्रो स्टेशन, जो कि एक्वा लाइन पर लाई करता है। नोएडा ग्रेटर नोएडा के बीच में जो ये मेट्रो चलती है उसका सेक्टर 76 मेट्रो स्टेशन है। तो अभी हम जब इससे थोड़ा सा आगे की तरफ मूव करेंगे तो पहला ही कट जो हमारे लेफ्ट में आएगा वो हमारे को सेक्टर वन लेके जाता है वाया एफ एन जी। तो सेक्टर 76 क्रॉस करने के बाद हम लोग फर्स्ट लेफ्ट लेने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, अभी हम लोग आ चुके हैं एफ एन जी पर। ये सीधी सड़क आपको 76 मेट्रो से लेकर आ रही थी और एफ एन जी पे अभी हम लोग मूव कर रहे हैं। एफ एन जी का जो पूरा फुल फॉर्म है वो फरीदाबाद नोएडा गाज़ियाबाद है। एक तरफ ये गाज़ियाबाद को कनेक्ट करेगा नोएडा से और एक तरफ फरीदाबाद को। तो जितना भी ट्रैफिक है, इनफैक्ट फ्यूचर में भी जो लोग गुड़गांव ट्रैवल करेंगे वो इस एफ एन जी से ट्रैवल कर सकते हैं। ये एन एच ट्वेंटी फोर से वाया परथला होता हुआ सेक्टर 142 से फरीदाबाद जाता है, देन उसको एक्सटेंड कर देंगे आगे गुड़गांव की तरफ। तो अभी हम आगे जा कर के पहला यू टर्न लेंगे एंड यू टर्न के बाद हिंडन पुल से होते हुए सेक्टर वन कनेक्ट कर जाएंगे। सो गाइज एफ एन जी से ये हम लोग पहला यू टर्न ले रहे हैं और यू टर्न लेने के बाद अभी थोड़ी आगे जाकर के हम लोग फर्स्ट ही लेफ्ट लेंगे। और ये वेरियस कनेक्टिविटीज़ दे दी हैं। जब आप परथला चौक से आते हैं तो आप सेक्टर वन में इस छोटे से फ्लाईओवर से मूव कर सकते हैं एंड दूसरी साइड से जब आप फ्रॉम सेक्टर वन आएंगे तो टुवर्ड्स सेंट्रल नोएडा उस साइड उतर भी सकते हैं। तो ये कनेक्टिविटीज़ हिंडन नदी के ऊपर से दी गई हैं और हार्डली अब बस अब हमें यहाँ से दो से तीन मिनट लगेंगे सेक्टर वन कम्यूट करने में। सो गाइज अभी हम लोग ट्रैवल कर रहे हैं हिंडन नदी के ऊपर से और एफ एन जी से अभी हम लोग जैसे आए, हार्डली हमें दो से तीन मिनट लगेंगे अब पहुंचने में। सामने जो ये बिल्डिंग देख रहे हैं सारी sector one GREATER NOIDA WEST या NOIDA EXTENSION में ही लाई करती हैं। जितने भी ये प्रोजेक्ट्स हैं अभी धीरे धीरे करके हम सारे इनको एक्सप्लोर करने वाले हैं। सो गाइस फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं sector one GREATER NOIDA WEST की बिल्कुल स्टार्टिंग पॉइंट पर। यहीं से हम लोग स्टार्ट करेंगे। मेरे पीछे जो ये राउंड अबाउट है इसको ए टी एस राउंड अबाउट भी कहा जाता है।
स्टार्टिंग हमने सेंट्रल NOIDA SECTOR 76 से की थी, वाया एफएनजी होते हुए एंड हिंडन नदी के ऊपर से हम लोग यहाँ पर कम्यूट कर चुके हैं। ये पूरा एक स्क्वायर रहेगा। हमारे राइट हैंड साइड पे जो सेक्टर रहेगा stellar one, उसके लेफ्ट हैंड साइड पे भी कुछ प्रोजेक्ट्स हैं, बट हम लोग जो स्टार्ट लेंगे वो राउंड अबाउट से लेते हुए सारे प्रोजेक्ट्स को कवर करके एंड हम लोग इसी राउंड अबाउट पे करने वाले हैं। तो चलते हैं सेक्टर के अंदर और इसको फर्दर एक्सप्लोर करते हैं। सो गाइज, हमारे राइट हैंड साइड पे जो सबसे पहला प्रोजेक्ट यहाँ पर लाई करता है दैट इज़ capital athena. ये 8.3 एकड़्स का प्रोजेक्ट है। इस प्रोजेक्ट में आपको 8 टावर्स मिलते हैं, 816 नंबर ऑफ यूनिट्स हैं जो कि स्टार्ट होते हैं टू बी एच के से लेकर four B H K apartments. Starting price यहाँ पर आपको मिल जाता है तकरीबन पैंसठ लाख एंड थ्री बी एच के पिचासी लाख और सबसे बड़ा साइज यहाँ पे तकरीबन 1.8 सी आर में आपको मिल जाएगा। पहले कुछ टाइम से ये प्रोजेक्ट स्टक था, लेकिन अभी कुछ टाइम पहले ही एसबीआई ने इसको फंड किया है एंड आज की डेट में बहुत तेज़ी से यहाँ पर कंस्ट्रक्शन चल रही है। बहुत जल्दी इसका पोजीशन भी होने वाला है एंड फ्रंट में ही इसके आपको कमर्शियल भी मिल जाएगा। And on the very left hand side capital Athena के बैंक अपोजिट ये कमर्शियल बना हुआ है राइस ग्रुप का। राइस ग्रुप के 4 कमर्शियल हैं टोटल। ये बहुत ही बड़ा लैंड पैच है, स्पोर्ट्स सिटी के अंदर आता है एंड, uh, 90 एकड़ से लेकर 100 एकड़्स का पूरा ये लैंड पैच है। बहुत सारे यहाँ पर आज की डेट में ब्रांड्स ऑपरेशनल हो चुके हैं इसके अंदर, जैसे कि मोती महल, किंग्स रोल और बहुत सारे आपको यहाँ पे फूड आउटलेट मिल जाएंगे। एंड साथ साथ इसके पीछे एक बहुत बड़ा क्लब हाउस बन रहा है जहाँ पर ऑडिटोरियम भी तैयार होगा। आपको अपनी फिटनेस के लिए और स्किल्स के लिए काफ़ी सारे ट्रेनर्स एंड टीचर्स भी मिल जाएंगे। राइट हैंड साइड पर capital athena से वेरी नेक्स्ट प्रोजेक्ट जो रहने वाला है वो एटीएस ग्रुप का रहेगा and project name is Rhapsody. ये तकरीबन पौने छः एकड़ का प्रोजेक्ट है। इसमें पाँच सौ बासठ नंबर ऑफ यूनिट्स आपको मिलती है एंड जो साइजेस रहेंगे इस प्रोजेक्ट के अंदर वो बड़े साइजेस मिलेंगे, three B H K and four B H K apartments. Number of towers यहाँ पर 7 रहेंगे। हाइट रहने वाली है 29 फ्लोर की एंड पूरे ही पूरे ही प्रोजेक्ट के अंदर आपको जो अपार्टमेंट्स मिलते हैं वो स्टार्ट हो जाते हैं तकरीबन 1.15 सी आर से and it goes up to 1.5, 1.75 C R. And guys अभी हम लोग मूव कर रहे हैं अपने नेक्स्ट प्रोजेक्ट की तरफ and project name is CRC Submilis. CRC group का ये पहला ही प्रोजेक्ट है एंड ऑन टाइम ये प्रोजेक्ट डिलीवर हो चुका है। माइमन कंस्ट्रक्शन के ऊपर ये प्रोजेक्ट बना है। 5 एकड़ का ये टोटल प्रोजेक्ट है जिसके अंदर आपको मिलेंगे 6 टावर्स। हाइट जो रहने वाली है यहाँ पर वो रहेगी 24 फ्लोर की एंड 2 और 3 बी एच के जितने भी अपार्टमेंट्स आपको आज की डेट में यहाँ मिलेंगे वो सारे रीसेल में मिलते हैं एंड प्राइस रेंज समवेयर आपको मिल जाएगा साढ़े छः सात हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट रीसेल के अंदर।
सो गाइज नेक्स्ट प्रोजेक्ट जो crc submilis के बैंक अपोजिट लाई करेगा और हमारे लेफ्ट हैंड साइड पे लाई करेगा वो spring homes प्रोजेक्ट है। ये पाँच एकड़ का प्रोजेक्ट है, इसके अंदर सिर्फ चार ही टावर बनेंगे एंड दो टावर का पोजीशन इसी साल के एंड में 2023 के एंड में हो जाएगा। इस प्रोजेक्ट में आपको बड़े साइजेस मिलते हैं, जैसे three B H K, four B H K apartments मिलेंगे। एंड सबसे खास बात इस प्रोजेक्ट की ये रहने वाली है कि इसके अंदर एक आपको ऐसा साइज मिलता है छप्पन सौ स्क्वायर फीट का, जो कि NOIDA EXTENSION में आपको नॉर्मली कहीं नहीं मिलेगा। एक फ्लोर पे सिर्फ एक ही फ्लैट होगा, बहुत सॉलिड व्यू रहेगा क्योंकि जो टॉवर्स हैं वो काफ़ी स्टैंड अलोन टॉवर्स मिलते हैं यहाँ पर आपको। एक फ्लोर पे सिर्फ एक ही अपार्टमेंट मिलने वाला है छप्पन सौ स्क्वायर फीट का। एंड जो आज की डेट में यहाँ पे रेट चल रहा है वो तकरीबन पाँच हज़ार से बावन सौ रुपये पर स्क्वायर फीट का रेट है। रिसेंटली इस प्रोजेक्ट को हम लोगों ने अपने चैनल पर भी कवर किया है। एंड गाइज spring homes से लेफ्ट हैंड साइड पर जो अगला प्रोजेक्ट रहने वाला है वो रहेगा मेघदूतम का प्रोजेक्ट क्राफ्टेड बाय साहा। ये प्रोजेक्ट काफ़ी लंबे टाइम से स्टक पड़ा हुआ है, जो इसके ओनर्स है उनका डिस्प्यूट चल रहा है गवर्नमेंट के साथ, अथॉरिटी के साथ में, तो बहुत लंबे टाइम से ये स्टक पड़ा हुआ है। अगर फ्यूचर में इस पर कोई काम होना स्टार्ट होता है तो डेफिनेटली हम लोग आपको उसके लिए भी अपडेट करेंगे। सो गाइज अभी हम लोग जैसे मूव कर रहे हैं आगे की तरफ, तो हमारे लेफ्ट और राइट हैंड साइड दोनों साइड ही प्रोजेक्ट चल रहे हैं। हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि पूरे ही सेक्टर के आपको प्रोजेक्ट्स दिखाए जाए। मैं आपको एक चीज़ और क्लियर करता हूँ, जब हमने स्टार्टिंग करी थी ए टी एस राउंड अबाउट से, तो हमारे लेफ्ट हैंड साइड पे जो स्टार्टिंग में कमर्शियल था वो राइज ग्रुप का कमर्शियल था। बहुत बड़े-बड़े चार कमर्शियल यहाँ बने हुए हैं। अभी हमारे लेफ्ट हैंड साइड पे भी जो मैं आपको बताऊँगा वही राइज ग्रुप के बारे में ही बताऊंगा। पीछे आपने spring homes देखा, अभी मेघदूतम का जो रुका हुआ प्रोजेक्ट है उसके पीछे की जो लैंड है वो बहुत ह्यूज लैंड पैच है, जहाँ पे काफ़ी अच्छी लैंडस्केपिंग हो रखी है। लो राइज ही आपको राइज ग्रुप के अपार्टमेंट्स भी मिल जाते हैं, जिसमें आपको थ्री बी एच के अपार्टमेंट्स मिल जाएंगे एंड उसी के साथ साथ आपको नाइन डिफरेंट डिफरेंट तरीके के विलास भी मिल जाते हैं। तो अब मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि क्या-क्या चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाती हैं। गाइस, ये वन ऑफ द एंट्री है राइज प्रोजेक्ट की। जैसा मैंने आपको बताया था ये बहुत ही ह्यूज लैंड पैच है, 90 एकड़ से 100 एकड़ के अंदर फैला हुआ। तो यहाँ पर आपको जो विलाज मिलते हैं वो कुछ क्रिकेट स्टेडियम को फेस करते हुए, कुछ इसमें गोल्फ कोर्स को फेस करते हुए मिलेंगे। एंड इसके अंदर ही आपको बहुत सारे छोटे-छोटे हट्स बनी हुई है आपके, जो अगर आप पार्टीज करना चाहते हैं तो ये बहुत ब्यूटीफुल एक प्रोजेक्ट है। काफ़ी अच्छी ग्रीनरी के साथ, बहुत अच्छी लैंडस्केपिंग के साथ इसको बनाया गया है। यहाँ पर बेयर शेल अगर आप विला लेते हैं, बिल्कुल रॉ विला, वो आपको डेढ़ करोड़ के आसपास से स्टार्टिंग मिल जाती है। वही लो राइज के अंदर अगर आप थ्री बी एच के अपार्टमेंट लेंगे तो आपको one point two five C R के आसपास की कॉस्टिंग पड़ेगी। सो गाइज इसके अंदर जो साइजेस आपको मिल जाते हैं वो दो हज़ार बाईस सौ स्क्वायर फीट से स्टार्ट होकर के साढ़े छः हज़ार, सात हज़ार स्क्वायर फीट तक के भी विलाज आपको इस वाले प्रोजेक्ट में मिल जाएंगे। सो गाइज अब हमारे राइट हैंड साइड पे जो प्रोजेक्ट अभी हमने कवर किया था crc submilis का, उससे वेरी नेक्स्ट प्रोजेक्ट आता है casa royale का।
अभी जो हमने आपको लेफ्ट हैंड साइड पे दो प्रोजेक्ट दिखाए, मेघदूतम जो रुका हुआ था एंड राइस का, उसके अपोजिट ये प्रोजेक्ट लाई करता है। तकरीबन 11 एकड़ का ये प्रोजेक्ट है। इसके अंदर साढ़े बारह सौ यूनिट्स बननी थी, बट बहुत सारे ऐसे टॉवर्स हैं जो अभी भी स्टक पड़े हुए हैं। काफ़ी लंबे टाइम से इसकी कंस्ट्रक्शन रुकी हुई है। वैसे अगर आपको रीसेल की बात बताऊं तो टू बी एच के से लेकर फोर बी एच के अपार्टमेंट्स यहाँ पर आ, बनाए जा रहे हैं, जिसकी स्टार्टिंग हो जाती है तकरीबन 30 से 35 लाख रुपए। अब हम casa royale के जस्ट साथ वाली सड़क पर चलेंगे और अगले प्रोजेक्ट को एक्सप्लोर करेंगे जिसका नाम है apex aura. सो गाइज ये जो प्रोजेक्ट आप देख रहे हैं ये crc और casa royale के बीच में एक सड़क आती है राइट हैंड साइड पर and project name is Apex Aura. ये 10 एकड़ का प्रोजेक्ट है, इसमें 10 ही टावर बन रहे हैं एंड पूरे ही प्रोजेक्ट के अंदर आपको two B H K and three B H K apartments मिलेंगे। सबसे बड़ा साइज़ यहाँ जो मिलता है वो three B H K plus store room मिलता है एंड एक एवरेज रेट जो निकल आता है यहाँ पर पूरी सोसाइटी में वो पाँच हज़ार से लेकर बावन सौ रुपये पर स्क्वायर फीट का रेट आता है अगर यहाँ पे आप कोई भी यूनिट परचेज करते हैं। एंड गाइज मैं इस प्रोजेक्ट के बारे में आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, इस प्रोजेक्ट को भी हम लोगों ने अपने चैनल पर कवर किया हुआ है। बाकी कोई फर्दर डिटेल्स अगर आपको जाननी है इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के बारे में तो आप हमारे चैनल एक्सप्लोरर प्रॉपर्टी में जाकर के apex aura को भी एक्सप्लोर कर सकते हैं। सो गाइज नेक्स्ट जो प्रोजेक्ट रहेगा हमारे राइट हैंड साइड पर casa royale से वेरी नेक्स्ट, वो है पंचशील ग्रुप का and project name is Hynish. ये सात एकड़ का प्रोजेक्ट है। यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ जो टावर्स बने हुए हैं वो बारह टावर्स हैं एंड नंबर ऑफ यूनिट्स तकरीबन यहाँ पे तेरह सौ यूनिट्स मिलेंगी and two B H K and two B H K plus study इसके सबसे छोटे साइजेज है एंड साढ़े चार हज़ार से लेकर पाँच हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट तक के रेट आपको यहाँ पर रीसेल में मिल जाते हैं। बाहर इसके कमर्शियल भी बना हुआ है, आप देख सकते हैं। तो डेली नीड्स का सामान जो है आप सोसाइटी के बाहर से आकर के परचेज कर सकते हैं। थोड़ा सो गाइज अभी हम लोगों ने मूव किया है panchsheel hynish का जो मैंने अब आपको प्रोजेक्ट दिखाया था उसके बिल्कुल बैंग अपोजिट ये राइस का जो आप मेरे देख रहे हैं सामने, ये इसका सेकंड कमर्शियल है। जैसा मैंने आपको बताया तीन चार कमर्शियल आपको यहाँ मिल जाते हैं। तो उस रोड पे हम लोग लाई कर रहे हैं एंड एक्सप्लोर करेंगे इससे अगला प्रोजेक्ट जो कि आयरिस ग्रुप का रहने वाला है and project name is Iris Pearls. So guys next project is Iris Pearls. ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट नहीं है, सिर्फ ये सवा दो एकड़ के अंदर बना हुआ प्रोजेक्ट है। इसमें सिर्फ दो ही टावर्स बन रहे हैं जिनकी हाइट रहेगी दोनों टावर्स की वो इकतीस फ्लोर की रहने वाली है। इसमें आपको two three four B H K apartments मिल जाते हैं एंड काफ़ी सारी एमिनिटीज़ आपको मिलेंगी। मोर देन ट्वेंटी एमिनिटीज़ आपको इस प्रोजेक्ट के अंदर मिल जाती है। स्टार्टिंग प्राइस जो आपको यहाँ मिलता है आज की डेट में वो सत्तर लाख के तकरीबन स्टार्ट हो जाता है and it goes up to two C R. So guys Iris Pearl से जो अगला प्रोजेक्ट है वो एपेक्स ग्रुप का रहेगा and project name is Apex Golf Avenue one. इसी के पीछे ही गोल्फ एवेन्यू टू भी बन रहा है, लेकिन ये ऑलरेडी बन चुका है, डिलीवर्ड प्रोजेक्ट है। पाँच एकड़ के अंदर ये प्रोजेक्ट बना हुआ है। इसमें टोटल नंबर ऑफ यूनिट्स तकरीबन आपको साढ़े सात सौ यूनिट्स मिलती हैं, जिसमें टू बी एच के से लेकर फोर बी एच के अपार्टमेंट्स आपको मिलेंगे। स्टार्टिंग हो जाती है तकरीबन पचपन साठ लाख से and it goes up to one point four five and one point five C R.
ये भी काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट माना जाता है इस सेक्टर का, काफ़ी अच्छी कंस्ट्रक्शन है एंड टाइमली ये भी डिलीवर हो चुका है। So guys apex golf avenue से जो नेक्स्ट प्रोजेक्ट है ये स्पोर्ट्स होम बाय देव साहिब का प्रोजेक्ट आता है। ये ढाई एकड़ का प्रोजेक्ट है, चार टावर्स इसमें बनेंगे, 26 फ्लोर की यहाँ पर बिल्डिंग बनने वाली है, तीन सौ छियासठ यूनिट यहाँ पे मिलती है पूरे प्रोजेक्ट को। टू बी एच के से लेकर आपको फाइव बी एच के अपार्टमेंट्स यहाँ मिलते हैं, साथ में स्काई विलास भी आपको यहाँ मिलेंगे। स्टार्टिंग प्राइस वही इसका टू बी एच के का पचास पचपन लाख, थ्री बी एच के का एक करोड़ से डेढ़ करोड़ आपको मिल जाता है and four B H K apartments वही आपको डेढ़ करोड़ से लेकर ढाई करोड़ तक के इस प्रोजेक्ट में मिलने वाले हैं। So guys very next project is Apex group का ही प्रोजेक्ट है, ये भी अल्फ़ाबेट इसका नाम है। पांच टॉवर इस प्रोजेक्ट में बनेंगे, सारे स्टैंड अलोन बिल्डिंग्स हैं, पांच टॉवर जो है वो सारे स्टैंड अलोन्स रहेंगे। पीछे इसमें गोल्फ कोर्स का भी आपको व्यू मिलता है, स्पोर्ट्स सिटी जैसे ये पूरा सेक्टर स्पोर्ट्स सिटी फेसिंग भी है। तो 25 फ्लोर की बिल्डिंग यहाँ बनने वाली है। Three B H K and four B H K apartments मिलते हैं इस प्रोजेक्ट के अंदर आपको। एंड स्टार्टिंग जो हो जाती है वो तकरीबन एक करोड़ से मिल जाएगी इस प्रोजेक्ट में and it goes up to one point seven C R और टू सी आर। सो गाइज अभी हम लोग जो है दोबारा उसी मेन रोड पर आ गए हैं जिस रोड से हम लोगों ने स्टार्टिंग की थी। कोशिश हमने की है आपको लेफ्ट और राइट हैंड साइड पे सारे प्रोजेक्ट्स दिखाने की। कुछ प्रोजेक्ट्स जो हैं वो अंदर इंटरनल रोड्स पे लाई करते हैं, जैसे अभी हम लोगों ने आपको पीछे ये आयरिस एपेक्स के कुछ प्रोजेक्ट दिखाए। अब हम लोग दोबारा मेन रोड पर आ गए हैं और आगे की तरफ चलेंगे। अब राइट हैंड साइड पे हमारे सुपरटेक का प्रोजेक्ट लाई करेगा जिसका नाम है supertech ecovillage 1। Then उसके बाद हम लोग एक्सप्लोर करेंगे नेक्स्ट प्रोजेक्ट्स को। सो गाइज ये जो प्रोजेक्ट आप मेरे सामने देख रहे हैं ये सुपरटेक ग्रुप का प्रोजेक्ट है, बहुत ही बड़ा लैंड पैच है, साढ़े बयालीस एकड़ का ये प्रोजेक्ट है। सुपरटेक बिल्डर के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो नोएडा के अंदर इन लोगों के बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जिसमें इनके एक ह्यूज एक सिटी बसाई हुई है, ह्यूज लैंड पैचेस हैं इनके पास, बहुत बड़ा लैंड बैंक है। जैसे इसका नाम इको विलेज 1 है, इसी तरीके से इको विलेज 2, 3 सेक्टर 16 बी की तरफ लाई करते हैं। सेक्टर 74 नोएडा में इनका प्रोजेक्ट लाई करता है जिसका नाम है सुपरटेक केप टाउन। वो भी बहुत ही बड़ा प्रोजेक्ट है, तकरीबन 45-50 एकड़ के अंदर फैला हुआ वो प्रोजेक्ट है। सो गाइस अभी जो हम लोग मूव कर रहे हैं ये सामने जो रहेगी सड़क ये आपको सीधा कम्यूट करेगी गोल चक्कर पर, जिसको पंचमुखी हनुमान चौक भी कहा जाता है। एंड उसके साथ में काफ़ी फेमस प्रोजेक्ट है भूटानी ग्रुप का जिसका नाम है भूटानी ग्रैंड थम। तो गाइज अभी हम लोग यहाँ से यू टर्न ले रहे हैं और उसके बाद हम लोग सर्विस लेन लेंगे और सर्विस लेन से होते हुए सेक्टर 1 के बाकी फर्दर प्रोजेक्ट्स को एक्सप्लोर करेंगे। सो गाइज अभी हम लोगों ने हनुमान पंचमुखी गोल चक्कर से यूटर्न लेकर के सर्विस लेन पे ले लिया है ताकि हम लोग और एक्सप्लोर इजीली कर सके इस पूरे सेक्टर को। सो गाइज ecovillage 1 को फर्दर एक्सप्लोर करने से पहले मैं बता देता हूँ, अगर आप इसकी सर्विस लेन पर बाहर ट्रैवल करते हैं या बाहर इसमें आप देखेंगे तो आपको कमर्शियल मिलेगा, डेली नीड्स का सारा सामान मिल जाता है। काफ़ी सारे आपको यहाँ पे मेडिकल स्टोर्स मिल जाएंगे, डेली नीड्स का सामान मिल जाएगा, ग्रोसरी का सामान मिल जाएगा, फूड आउटलेट्स मिल जाएंगे। तो ये जितना बड़ा लैंड पैच है उसके हिसाब से बाहर आपको काफ़ी सारे कमर्शियल भी मिल जाते हैं। सो गाइज फर्दर मैं आपको बताता हूँ supertech ecovillage 1 के बारे में फर्दर डिटेल्स। इसमें आपको वन बी एच के से लेकर फोर बी एच के अपार्टमेंट्स मिल जाते हैं। एंड स्टार्टिंग प्राइस जो रहता है वो यहाँ पर आपको 24-25 लाख में वन बी एच के मिल जाएगा। वही टू बी एच के आपको 40 लाख के तकरीबन मिलता है। थ्री बी एच के की स्टार्टिंग जो हो जाती है वो 55 से 60 लाख मिल जाएगी। एंड वही सबसे बड़े साइजेस जो है वो आपको वन सी आर से लेकर further according to the sizes मिलते हैं। तो एक एवरेज रेट जो यहाँ पर एज ऑन डेट चल रहा है वो 4000 से लेकर आगे पाँच हज़ार पचपन सौ तक के रेट्स मिलेंगे according to the customer demand. जो सेलर है वो आपसे क्या डिमांड कर रहा है, किस तरीके का उन्होंने फ्लैट अंदर से बनाया हुआ है, उस तरीके से ही उनकी डिमांड्स रहने वाली है। सो गाइज इको विलेज से जो नेक्स्ट प्रोजेक्ट रहने वाला है वो अरिहंत ग्रुप का रहेगा and project name is Arihant Arden. इसके अंदर तकरीबन 14 टावर्स बने हुए हैं, 1500 के अप्रोक्स यहाँ पर यूनिट्स हैं। स्टार्टिंग जो साइज मिलेगा यहाँ पर आपको वो टू बी एच के से लेकर फिर आगे फोर बी एच के तक के अपार्टमेंट्स मिल जाते हैं। सेम लाइक इको विलेज, यहाँ भी आपको चार साढ़े चार हज़ार से रेट जो है वो स्टार्टिंग प्राइस मिल जाता है रीसेल के अंदर and it goes up to five, five point, five K according to the seller demand. And guys ये जो है ये अरिहंत आर्केड है, ये सोसाइटी के जस्ट बाहर ही कमर्शियल बना हुआ है arihant arden का। जितना भी डेली नीड्स का सामान है आप यहाँ से ले सकते हैं एंड साथ साथ और मार्केट्स की तरह यहाँ भी आपको काफ़ी सारे फूड ब्रांड्स मिल जाएंगे। सो गाइज arihant arden से जो नेक्स्ट प्रोजेक्ट है ये हवेलिया ग्रुप का प्रोजेक्ट रहेगा जिसका नाम है वेलेंसिया होम्स एंड ये वेलेंसिया स्क्वायर के नाम से बाहर इसका कमर्शियल बना हुआ है। ये 7 एकड़ का प्रोजेक्ट है, 9 टावर्स इसमें रहेंगे, तकरीबन आठ सौ, सवा आठ सौ यूनिट्स यहाँ मिल जाती है एंड टू बी एच के से लेकर थ्री बी एच के अपार्टमेंट्स यहाँ पे आपको मिलेंगे। स्टार्टिंग प्राइस यहाँ जो मिलता है वो तकरीबन 48 लाख से लेकर 50 लाख में आपको टू बी एच के अपार्टमेंट्स मिलेंगे and it goes up to 65-70 lakh. तो गाइस जैसे ही हम लोग हवेलिया प्रोजेक्ट से थोड़ा सा आगे की तरफ आएंगे, मेरे राइट हैंड साइड पे आप देख रहे होंगे ये मार्केट बनी हुई है, काफ़ी सारी रिटेल शॉप्स है, ये पूरा कमर्शियल आप देख रहे होंगे मेरे राइट में। यहाँ पे आपको डेली नीड्स का सामान, हार्डवेयर की शॉप्स, सैलॉन्स, काफ़ी सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। ये 5% के जो किसान कोटा के प्लॉट्स होते हैं उस पर ही ये पूरा रिटेल बना हुआ है।
एंड इसके जस्ट साथ में ही सबसे बड़ा लैंडमार्क इस पूरे सेक्टर का and one of the biggest landmark of Noida extension also Yatharth hospital आपको मिल जाता है। अगर आप इस सेक्टर के अंदर अपने लिए कोई प्रॉपर्टी लेते हैं तो आपको हॉस्पिटल के लिए परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। यथार्थ हॉस्पिटल आपको सेक्टर के बीचों बीच मिल जाएगा। एंड अगला प्रोजेक्ट जो हम लोग एक्सप्लोर करेंगे वो यथार्थ हॉस्पिटल से जस्ट अंदर की तरफ जो सड़क जा रही है उसमें जाकर के एक्सप्लोर करने वाले हैं, जिसका नाम है Rajhans residency. And on the very next corner एक तरफ यथार्थ हॉस्पिटल एंड दूसरी तरफ एक्सप्रेस ग्रुप का एक प्रोजेक्ट है जिसका नाम है express astra. तो पहले हम डिटेल्स बताते हैं आपको राजहंस के बारे में, देन हम लोग एक्सप्लोर करेंगे express astra को। सो गाइज, अभी आप मेरे सामने जो प्रोजेक्ट दे रहे हैं इसका नाम है rajhans residency. अभी रिसेंटली हमने इसको अपने चैनल पर भी कवर किया है। कोई भी डिटेल्स आपको जाननी है तो हमारे चैनल पर भी जाके इसको एक्सप्लोर कर सकते हैं। टोटल ये तीन एकड़ का प्रोजेक्ट है, बाहर इसके भी कमर्शियल बना हुआ है, चार टॉवर्स इसके अंदर बने हुए हैं, already ready to move in project है। हाइट जो रखी गई है पूरे प्रोजेक्ट में वो 20 फ्लोर के यहाँ पे बिल्डिंग्स रहेंगी, two and three B H K apartments मिलते हैं। तो रेडी टू मूव इन कुछ ऑप्शंस आपको यहाँ मिल जाएंगे। एंड रेट जो आज की रेट में चल रहा है वो तकरीबन पचपन सौ से लेकर छप्पन सौ रुपये पर स्क्वायर फीट का रेट आपको इस प्रोजेक्ट में मिल जाता है। बिल्कुल rajhans residency से जो नेक्स्ट प्रोजेक्ट है वो वृंदा ग्रुप का रहने वाला है, वृंदा हेरिटेज। इसके अंदर आपको सिर्फ दो ही टॉवर्स मिलने वाले हैं, ज़्यादा बड़ा प्रोजेक्ट नहीं है, तीन एकर्स का प्रोजेक्ट रहेगा। काफ़ी अच्छा ये प्रोजेक्ट बनने वाला है। अभी जैसे इसकी कंस्ट्रक्शन शुरू होगी हम लोग इसको एक्सप्लोर करेंगे एंड अपने चैनल पे अपलोड करेंगे। तो जैसे भी आपको अगर अपडेट्स चाहिए हमारे चैनल पर इन प्रोजेक्ट्स की तो ज़रूर हमारे चैनल पर जा कर के सब्सक्राइब का बटन दबाइए ताकि फ्यूचर में जो भी हम लोग प्रोजेक्ट्स कवर करें उनकी नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। सो गाइज, अभी हम लोग मूव कर रहे हैं अपने नेक्स्ट प्रोजेक्ट की तरफ। एक्सप्रेस बिल्डर का प्रोजेक्ट है, project name is express astra. इसमें सात सौ यूनिट्स मिलेंगी पूरे प्रोजेक्ट में, दस टॉवर्स मिलते हैं। एंड जो हाइट रखी गई है इसमें कुछ टॉवर्स की वो चौबीस फ्लोर की रहेगी, कुछ की यहाँ पर छब्बीस फ्लोर की रहेगी। एंड स्टार्टिंग प्राइस यहाँ पर तकरीबन आपको बहत्तर पचहत्तर लाख से टू बी एच के मिल जाता है। एंड वही डेढ़ करोड़ के आसपास आपको फोर बी एच के मिलेंगे। एंड इस प्रोजेक्ट में एक टॉवर ऐसा भी बन रहा है जहाँ पर आपको छब्बीस फ्लोर के साथ साथ डुप्लेक्सेस भी मिलते हैं, तो थर्टीन डुप्लेक्स मिलेंगे पर्टिकुलर एक टॉवर के अंदर। सो गाइज, एक्सप्रेस से वेरी नेक्स्ट प्रोजेक्ट जो रहने वाला है वो ट्राइडेंट ग्रुप का रहेगा। trident embassy reso प्रोजेक्ट का नाम है। तकरीबन पाँच सौ बहत्तर यूनिट मिलती है आपको। सवा तीन एकड़ का ये प्रोजेक्ट है। इसमें टोटल जो टॉवर्स बनेंगे वो पांच टॉवर्स बनेंगे। एंड हाइट जो रखी गई है यहाँ पर वो तेईस फ्लोर की रहने वाली है। एंड two point five B H K मतलब two B H K plus study से लेकर आपको यहाँ पर फोर बी एच के अपार्टमेंट्स मिलते हैं।
एंड जो स्टार्टिंग प्राइस रहेगा वो वही express astra की तरह सत्तर पचहत्तर लाख से टू बी एच के यहाँ स्टार्ट होता है। एंड फोर बी एच के आपको स्टार्टिंग प्राइस मिल जाएगा 1.25 सीआर से। So guys trident embassy reso के जस्ट साथ में ही जो इसका प्रीवियस प्रोजेक्ट है, इसका नाम trident embassy है। बाहर इसकी कमर्शियल बनी हुई है। ये साढ़े सात एकड़ का प्रोजेक्ट है, टाइमली बन गया था ये। इसके अंदर आपको 12 टॉवर्स मिलते हैं एंड हाइट जो रखी गई है वो 25 फ्लोर्स की रहेगी। यहाँ पर 1100 यूनिट्स मिलती हैं, 47 के करीब यहाँ पर आपको एमिनिटीज़ मिल जाएंगी। टू बी एच के से लेकर फोर बी एच के अपार्टमेंट्स आपको यहाँ रीसेल में मिलते हैं, जिसका स्टार्टिंग प्राइस तकरीबन साठ पैंसठ लाख की, की डिमांड आती है आज की डेट में। एंड जो सबसे बड़े साइजेस हैं वो स्टार्ट हो जाते हैं समवेयर अराउंड 1.4 और 1.5 C R. Trident embassy से जो अगला प्रोजेक्ट आएगा वो पैरामाउंट ग्रुप का है। Project name is Paramount Emotions. ये 12 एकड़ का प्रोजेक्ट है, 19 टावर्स यहाँ बने हुए हैं, तकरीबन 1500 यूनिट्स यहाँ मिलेंगी। टू बी एच के से स्टार्टिंग हो जाती है यहाँ पर। एंड आज की डेट में जो रीसेल प्राइस चल रहा है वो तकरीबन मान के चलिए साढ़े चार से पाँच हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट का रेट है। एंड जो हाईएस्ट डिमांड रहती है वो तकरीबन साढ़े पाँच से छः हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट तक की डिमांड रहती है। एंड बाहर जो आप देख रहे हैं कुछ बैंक्स आपको यहाँ मिल जाएंगे, जैसे H D F C bank, Axis bank, I C I C I bank. तो अगर आप इस सेक्टर में रहते हैं तो ये सारे बैंक्स की सुविधा भी आप यहाँ पर ले सकते हैं। सो गाइज अभी जो नेक्स्ट प्रोजेक्ट हम लोग एक्सप्लोर करेंगे उसका नाम stellar jeevan प्रोजेक्ट है। ये one of the oldest project माना जाता है NOIDA EXTENSION में। जैसे ही डिलीवरीज होनी शुरू हुई थी प्रोजेक्ट की तब से ये डिलीवर हो चुका है। अच्छा प्रोजेक्ट है ये, 18 एकर्स के अंदर फैला हुआ प्रोजेक्ट है जिसमें 18 ही टावर बने हुए हैं। तकरीबन 2040 यूनिट्स आपको यहाँ मिलेंगी। एंड हाइट जो मिलती है यहाँ पर इस प्रोजेक्ट में वो 14 फ्लोर्स तक की मिलती है। टू बी एच के से लेकर फोर बी एच के अपार्टमेंट्स आपको यहाँ मिल जाएंगे। स्टार्टिंग वही आपको तकरीबन सत्तावन साठ लाख मिलती है। And three B H K start हो जाता है somewhere around eighty lakh rupees. And four B H K जो आता है वो वन पॉइंट थ्री सी आर से लेकर वन पॉइंट फाइव सी आर तक की डिमांड आती है। सो गाइज जो नेक्स्ट प्रोजेक्ट है वो रुद्रा ग्रुप का पैलेस हाइट्स रहने वाला है। यहाँ पर आपको तकरीबन 1400 यूनिट्स मिलेंगी। सवा आठ एकड़ का प्रोजेक्ट है। कुछ टाइम से ये प्रोजेक्ट स्टक पड़ा हुआ था, बट फ्रंट की जो बिल्डिंग्स अभी आप देख रहे हैं इसमें फिट आउट का काम चल रहा है। वन बी एच के से लेकर फोर बी एच के अपार्टमेंट्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। एंड एवरेज प्राइस जो डिमांड में रहता है वो यहाँ पर तकरीबन 4000 के आसपास की डिमांड रहती है। सो गाइज नेक्स्ट जो प्रोजेक्ट रहेगा वो एनसीआर मोनार्क प्रोजेक्ट का नाम है। इसमें 4 एकड़ में 4 ही टावर्स यहाँ मिलते हैं। 632 के करीब यहाँ पर यूनिट्स हैं। साढ़े चार हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट का रेट आपको यहाँ मिल जाता है। बहुत सारी ऐसी बिल्डिंग्स हैं जो रेडी टू मूव इन यहाँ पर होने वाली हैं, फिट आउट्स का काम चल रहा है। तो आप यहाँ पर आकर के अपने लिए ready to move in property purchase कर सकते हैं।
सो गाइज अभी हम लोग ने आपको काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स एक्सप्लोर करके दिखा दिए। इको विलेज वन से हम लोग अभी सर्विस लेन पे जैसे आ रहे हैं, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं। जस्ट अभी हम लोगों ने ट्राइडेंट का express astra प्रोजेक्ट कवर किया, देन पैरामाउंट का इमोशंस था, stellar jeevan था। उसी सर्विस लेन पर अभी हम लोग बिल्कुल एंड में आ गए हैं। यहाँ से हम लोग आगे से राइट लेने वाले हैं। ये मेरे पीछे जो आप प्रोजेक्ट देख रहे हैं ये एस ग्रुप का प्रोजेक्ट है। एस बहुत ही रिनाउंड बिल्डर माना जाता है नोएडा का। एंड इस प्रोजेक्ट का जो नाम है वो ace city है। इसमें आपको two B H K and three B H K apartments मिल जाते हैं। ये पंद्रह एकड़ के अंदर फैली हुई सोसाइटी है जिसमें आपको ग्यारह टॉवर्स मिलेंगे। तकरीबन चालीस के अराउंड आपको यहाँ पे एमिनिटीज़ मिल जाती हैं। नंबर ऑफ यूनिट्स की बात करूँ तो पच्चीस सौ साठ यूनिट्स भी मिलेंगी। एंड हाईएस्ट जो इसकी हाइट रखी गई है वो पच्चीस फ्लोर की रखी गई है। एंड वही साथ साथ इसमें आपको जो टू बी एच के अपार्टमेंट्स मिलते हैं वो साठ लाख के करीब स्टार्ट हो जाते हैं। वही थ्री बी एच के नब्बे लाख के आसपास स्टार्टिंग हो जाती है। एंड फर्दर अभी हम लोग जब इसको एक्सप्लोर करेंगे उससे पहले एक चीज़ और आपको बता देता हूँ, जितने भी प्रोजेक्ट्स मोस्टली अभी हम लोगों ने कवर किए हैं वहाँ पे एक एवरेज जो प्राइस आता है वो पाँच हज़ार से पचपन सौ रुपये पर स्क्वायर फीट का आ जाता है। बहुत सारे ऑप्शंस आपको आज की डेट में मिल भी जाएंगे इस सेक्टर के अंदर ready to move in. So guys, पूरे नोएडा में एक सबसे बड़ी दिक्कत जो आ रही है वो इन्वेंट्री की रहती है। क्लाइंट्स को इन्वेंट्री नहीं मिल पाती। काफ़ी सारे यहाँ पे प्रोजेक्ट्स को ओवरटेक करने की भी बात की गई है, किसी बड़े बिल्डर के थ्रू या कोई एक बड़ा प्लेयर उनको ओवरटेक करके रुके हुए प्रोजेक्ट्स को भी बनाना शुरू करेगा। उसकी इन्फॉर्मेशन हम आपको दे, देते रहेंगे इस चैनल पर। अगर आप फर्स्ट टाइम हमारी वीडियोस को देख रहे हैं तो जैसा हम लोग इस आ, सेक्टर को एक्सप्लोर कर रहे हैं, बहुत सारे हम लोगों ने नोएडा के सेक्टर्स को भी एक्सप्लोर किया हुआ है। आप हमारे चैनल पे जा करके ज़रूर उन वीडियोस को देखिए, आपको काफ़ी सारी नॉलेज मिलेगी। ये एक ये जो वीडियो है ये काफ़ी लंबी रहने वाली है, इसके पीछे रीज़न ये है बहुत ही बड़ा ये सेक्टर है, one of the biggest sector कह सकते हैं पूरे नोएडा का। तो अब आगे फर्दर चलते हैं एंड एक्सप्लोर करते हैं नेक्स्ट प्रोजेक्ट्स को। सो गाइस, जैसे हम लोगों ने ace city से आगे राइट लिया है, आप देख सकते हैं ये एचपी का पेट्रोल पंप है। तो सेक्टर के बीच में जैसे मैंने आपको पहले बताया था हॉस्पिटल मिलता है, तो सेक्टर के साथ में ही आपको यहाँ पर पेट्रोल पंप भी मिल जाएगा। एंड साथ साथ एक्सटेंशन में आप अगर गौर चौक की बात करें, जो कि यहाँ से हार्डली दस मिनट की दूरी पर गौर चौक है, वहाँ पर आपको वेरियस ऑप्शंस मिल जाते हैं, मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाते हैं मॉल्स के। जैसे गैलेक्सी का ब्लू सफायर मॉल है, वहाँ पे डायमंड प्लाजा है, गौर सिटी सेंटर है, गौर सिटी मॉल है। तो आप वहाँ पर शॉपिंग करने, फाइन डाइनिंग के लिए या मूवीज़ देखने के लिए जा सकते हैं। काफ़ी सारे मल्टीपल ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। गौर चौक पर मेट्रो भी आगे आने वाले टाइम में एक्सटेंड हो रही है, तो आप मेट्रो से भी कम्यूट कर पाएंगे सेक्टर वन में। तो कुछ एक आप मेरे राइट हैंड साइड पे जो प्रोजेक्ट्स देख रहे हैं, कुछ एक ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो अभी स्टक है।
कुछ एनसीएलटी में भी गए हुए हैं। जैसे जैसे इसकी अपडेशन आती रहेगी, हम आपको अपडेट करते रहेंगे अपने चैनल पर। सो गाइज़ जो नेक्स्ट प्रोजेक्ट हम लोग अब एक्सप्लोर करेंगे, ये ए आई जी एन रॉयल के नाम से ये प्रोजेक्ट है। ये चार एकड़ का प्रोजेक्ट है, जिसमें सेवन टावर्स हैं टोटल। नंबर ऑफ़ यूनिट्स आपको मिलती हैं यहाँ पर 616। Two and three B H K apartments यहाँ मिल जाते हैं। बाहर ही इसका कमर्शियल बना हुआ है। रिसेंटली अभी हम लोगों ने इसको अपने चैनल पर कवर किया है। आप सारे पूरे प्रोजेक्ट की अगर डिटेल्स लेना चाहते हैं तो हमारे चैनल पे जाकर के एक्सप्लोर कर सकते हैं इसकी वीडियो को। ये एसबीआई से अप्रूव्ड प्रोजेक्ट है। अगर आप यहाँ पर अपने लिए कोई यूनिट परचेज करेंगे तो S B I S B I bank आपको लोन भी प्रोवाइड कर देगा। एंड पर स्क्वायर फीट जो रेट आपको यहाँ मिलता है वो तकरीबन तिरपन सौ से लेकर चौवन सौ रुपये fifty three fifty four hundred rupees per square feet में यूनिट मिल जाती है। सो गाइज जो नेक्स्ट प्रोजेक्ट अभी हम लोग एक्सप्लोर करेंगे वो अरिहंत ग्रुप का प्रोजेक्ट है। इसी सेक्टर में अरिहंत का पहले एक और प्रोजेक्ट भी था जिसका नाम arihant arden था। एंड इस प्रोजेक्ट का जो नाम है वो arihant ambar है। ये भी काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट माना जाता है इस सेक्टर का। चार एकड़ का प्रोजेक्ट है, चार ही टावर्स बने हुए हैं, तकरीबन सवा छः सौ यूनिट्स आपको मिल जाती हैं। ऑलरेडी ऑपरेशनल यहाँ पे क्लब हाउस मिलेगा। एंड रीसेल की बात करूँ मैं यहाँ पर तो तकरीबन साढ़े पाँच हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट का रेट आपको रीसेल में मिल जाता है। So guys next project is flora heritage. ये arihant ambar से वेरी नेक्स्ट प्रोजेक्ट है। ज़्यादा बड़ा प्रोजेक्ट नहीं है, तीन एकड़ का प्रोजेक्ट है, तीन टावर्स यहाँ बने हुए हैं, तकरीबन सवा चार सौ यूनिट्स मिल जाएंगी पूरे प्रोजेक्ट में। टू बी एच के साइज़ जो यहाँ पे शुरू हो जाता है मिनिमम वो पैंतालीस से पचास लाख रुपए में आपको यहाँ पे टू बी एच के अपार्टमेंट मिल जाएगा। सो गाइज मैं आपको थोड़ा सा और एक्सप्लेन करता हूँ। जहाँ से हम लोगों ने स्टार्टिंग की थी वीडियो की एटीएस राउंड अबाउट से, अगर आप वहाँ से राइट में आ जाते हैं तो ये पीछे वाली रोड आती है। आप ये सामने मेरे जो सड़क देखेंगे ये वही starting point ATS round about से आ रही है। एंड ये जो सामने मेरे देख रहे हैं ये एरिया, ये किसी भी बिल्डर को अलॉट नहीं किया गया। ये सारा का सारा जो है वो ग्रीन एरिया रहेगा। तीन एकड़ के आसपास वो जो पीछे प्रोजेक्ट अभी आप देख रहे हैं वो हम लोग कवर करके आए हैं, जिसमें Arihant Ambar, flora heritage, A I G N royal, उसके पीछे तीन एकड़ के आसपास जो है वो ग्रीन बेल्ट रहेगी। और ये पूरा उसी राउंड अबाउट से लेकर ऐसे पूरी की पूरी ग्रीन बेल्ट रहने वाली है। सो गाइस ये जैसे मैंने आपको पहले बताया कि ये antriksh का गोल्फ लिंक स्टक प्रोजेक्ट है, इसके बैंग ऑपोजिट एटीएस का एक और प्रोजेक्ट है जिसका नाम है ats destinaire। ये सवा आठ एकड़ का प्रोजेक्ट है। आपको यहाँ पर बड़ी यूनिट्स मिलेंगी, three B H K and four B H K apartments, जो कि स्टार्ट होते हैं एक करोड़ पंद्रह लाख से and it goes up to one point six zero, one point seven zero C R. चौदह टावर्स टोटल इसमें रहेंगे एंड जो हाइट रहेगी वो सत्ताईस फ्लोर की यहाँ पे रहने वाली है। फोर्टी टू से ज़्यादा एम्यूनिटीज़ आपको यहाँ पे मिलेंगी एंड नंबर ऑफ यूनिट्स जो पूरे प्रोजेक्ट के अंदर है वो सात सौ छत्तीस यूनिट्स मिलने वाली हैं। तो गाइज ये जो प्रोजेक्ट देख रहे हैं ये antriksh गोल्फ लिंक से जस्ट लगा हुआ प्रोजेक्ट है।
Project name is vihaan greens. इसको भी हम लोगों ने अपने चैनल पे कवर किया हुआ है। ये ढाई एकड़ का प्रोजेक्ट है, इसमें तीन ही टावर्स मिलेंगे एंड जितने भी यहाँ पर फ्लैट्स हैं वो सारे कॉर्नर फ्लैट्स मिलते हैं। Two and three B H K apartments मिलेंगे। पाँच हज़ार से लेकर बावन सौ रुपये पर स्क्वायर फीट की यहाँ पर डिमांड रहती है। एंड गाइज अभी आप जो मेरे सामने देख रहे हैं ये इस सेक्टर का लास्ट प्रोजेक्ट होने वाला है जिसका नाम है ace divino. एस का ये सेकंड प्रोजेक्ट है, पहला ace city था, वो भी टाइमली बना हुआ है, काफ़ी अच्छी कंस्ट्रक्शन है। ये माई वन के ऊपर बन रहा है। ये सबसे एक्सपेंसिव प्रोजेक्ट माना जाता है, इसकी मार्केटिंग भी बिल्डर मोस्ट एक्सपेंसिव प्रोजेक्ट के नाम से ही करता है। ये साढ़े दस एकड़ का प्रोजेक्ट है। टोटल नंबर ऑफ टावर्स आपको यहाँ पर ग्यारह मिलेंगे। पंद्रह सौ पचास फ्लैट्स पूरी सोसाइटी के अंदर आपको मिलते हैं। स्टार्टिंग हो जाती है इसकी टू बी एच के से, then three four B H K apartments मिलते हैं एंड कुछ आपको यहाँ पे पेंट हाउसेस के भी ऑप्शन मिल जाएंगे। बाहर अभी आप जो देख रहे हैं वो क्लब हाउस, नीचे कमर्शियल, बैंकेट हॉल्स की लुक आपको दिख रही होगी। एंड पूरी ही सोसाइटी के अंदर लॉर्ड बुद्धा बेस्ड थीम रखी गई है। Different different water bodies, sitting areas, gazebos, बहुत ब्यूटीफुली लैंडस्केपिंग इसकी की गई है। स्टार्टिंग इसकी तब तकरीबन पिचहत्तर अस्सी लाख से हो जाती है, ढाई करोड़ तक इसके रेट्स जाते हैं। एंड एवरेज प्राइस इस प्रोजेक्ट में आज की डेट में आठ हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट से लेकर साढ़े आठ हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट के रेट आपको मिल जाएंगे। सो गाइस वीडियो को एंड करने से पहले मैं एक और इन्फॉर्मेशन आपको दे देता हूँ। जहाँ पे अभी हम लोगों ने लास्ट में आपको प्रोजेक्ट्स दिखाए हैं, जैसे ए टी एस का destinaire था, ace divino था, या वो फ्रंट में आपने जो देखी थी ग्रीन बेल्ट थी, उसके बैंग अपोजिट यहाँ पर ढाई सौ एकड़ में गौर के मलबरी मेंशंस बने हुए हैं। आपने बहुत सारे सॉन्ग्स देखे होंगे बॉलीवुड के अंदर, बहुत सारी एल्बम्स आती हैं, वो सारी यहीं पे शूट होती है। नब्बे के करीब यहाँ पर मलबरी मेंशंस आपको मिल जाएंगे गौर वालों के। अल्ट्रा लग्जरी है, अठारह से बीस करोड़ से इसे स्टार्ट होते हैं और आप समझ सकते हैं कि अगर इसकी अठारह से बीस करोड़ रुपए की कॉस्टिंग है तो किस तरीके से ये बने होंगे। सो गाइज ये था पूरे project sector one noida extension या GREATER NOIDA WEST का ओवरव्यू। पूरी कोशिश की हम लोगों ने कि आपको सारे के सारे प्रोजेक्ट्स को ब्रीफली एक्सप्लेन करें। अभी हम लोग वापस उसी राउंड अबाउट पे आ चुके हैं, एटीएस राउंड अबाउट से, जहां से हमने वीडियो को स्टार्ट किया था। तो मैं आपको एक एवरेज बता देता हूं, जो पुराने प्रोजेक्ट्स हैं काफ़ी टाइम से चल रहे हैं, चाहे वो रीसेल के अंदर हैं चाहे वो अबाउट टू मूव है, उसके जो एवरेज प्राइस आता है वो साढ़े चार हज़ार से लेकर छः साढ़े छः हज़ार के आसपास आ जाता है। एंड जितने भी अब नए प्रोजेक्ट्स हैं, जैसे कि माई वन कंस्ट्रक्शन पे जो प्रोजेक्ट्स बन रहे हैं like express astra, trident embassy reso, फिर ace divino, इनकी जो एवरेज प्राइस आती है वो तकरीबन साढ़े सात हज़ार से लेकर साढ़े नौ दस हज़ार तक जाएगी। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। बहुत मेहनत लगी है पूरे ही, अ, सेक्टर को एक्सप्लेन करने में और ये बहुत लेंदी वीडियो रहेगी आपके लिए, बट आशा करेंगे कि आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के थ्रू मिल जाए। फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आ रहे हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ऐसी और भी वीडियोस हम आपको एक्सप्लेन करते रहेंगे। अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए।
उस, इस वीडियो से हो सकता है कि उनको अपने रहने के लिए या अपने इन्वेस्टमेंट के लिए एक ऐसी इन्वेंट्री मिल जाए, ऐसी यूनिट मिल जाए जो फ्यूचर में उनके काफ़ी काम आए। So this was your host Varun, thank you very much and take care.